हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं लेकर आई हूँ तुरई की सब्जी। बहुत कम सामान में बहुत फटाफट कैसे बनाएं वही तरीका इस वीडियो में देखेंगे। तो फिर चलिए ये वीडियो फटाफट से शुरू कर लेते हैं। तुरई की सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर तुरई लिए है पाव भर, और उसी के अकॉर्डिंग सारा मेजरमेंट देखेंगे। आपको हल्के हाथों से इसे छीलना है, ज़्यादा दबाव लगाकर छीलने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। छीलते टाइम अगर आपकी तुरई बार बार टूट जाती है तो क्या कीजिएगा, ऐसे अंगुली का नीचे सपोर्ट दीजिएगा, उससे क्या है बीच बीच में से तुरई टूटेगी नहीं और आसानी से अपन छील भी पाएंगे इसे। तुरई छील लेने के बाद आप चाहो इसे गोल शेप में भी कट कर सकते हो, अगर छोटी पतली पतली तुरई है। अगर मोटी साइज़ की तो ऐसे आपको चार पीसेस कट करने हैं। आप चाहो किसी भी शेप में कट कर लीजिएगा, मैं यहाँ पर इसे गोल शेप में कट कर रही हूँ। तुरई वैसे दो टाइप की होती है, आप कोई सी भी टाइप की ले सकते हो, एक तो गिलकी तुरई और एक देसी तुरई। मैंने यहाँ पर जो तुरई ली है वो देसी तुरई ली है। अब तुरई कट कर लेने के बाद इसमें मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर, ये क्या करेगा, तुरई का टेस्ट भी बढ़ाएगा, ग्रेवी भी बनाएगा, मिर्च कम ज़्यादा हो गई उसको भी एडजस्ट करेगा। एक चम्मच हल्दी पाउडर और हाफ चम्मच लाल मिर्च पाउडर। सबसे लास्ट में टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक लीजिएगा। तुरई का एक मसाला बनकर तैयार हो चुका है। अब अपन नीचे से गैस ऑन करके एक बर्तन लेंगे और इसमें दो टेबल स्पून ऑयल ऐड करेंगे। आप सरसों का, सोयाबीन का कोई सा भी तेल ले सकते हो, घी भी ले सकते हो। घी से तो ये और ज़्यादा टेस्टी बनती है। और तेल को गरम करेंगे। तेल गरम होते ही इसमें हाफ टी स्पून जीरा ऐड करेंगे। ये देखिए जीरा जैसे ही चटकना स्टार्ट होगा, जो अपन ने तुरई का मसाला तैयार किया है वो इसमें ऐड करेंगे। जैसे मैंने बताया है कि मैंने देसी तुरई ली है, ये इतना ज़्यादा पानी नहीं छोड़ती है, तो इसे पकाने के लिए मैं नाम मात्र का इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ स्टार्टिंग में, बस इतना सा ही। और इसे मिक्स करके मसाले को पका लेंगे। बहुत ज़्यादा झंझट, प्याज वगैरह डालने की भी ज़रूरत नहीं है, जितना सिंपल बनाओगे ये उतनी ही टेस्टी बनेगी। अपनी तुरई पककर तैयार हो चुकी है, मैं नीचे से गैस बंद कर चुकी हूँ। I hope आपको ये फटाफट बनाने वाली टेस्टी सी बहुत ही सिंपल तरीका तुरई की सब्ज़ी बनाने का पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिएगा।